मुखी मंती विश्ण देव साय गुरुवार को राजधानी रायपुर की विधान सभा आवासी परिसर में आयजित एक पिड माक के नाम रिक्षा रुपन कायकरम में शामिल होए। कायकरम की अध्यक्षिता विधान सभाद्यक्ष रमन सिंग ने की इस उसर पर 36 विधान सभाद्यक्ष डॉक्टर रमन सिंग ने कहा कि सावन के इस पावन महिने में 50 एकड के इस विधान सभा परिसर को बगीचे में तब्दिल किया जा रहा है। पिझेश सर्माव वन एवं जल्वाउव परिवर्तव मंत्री केदार कश्यप कृषि मंत्य राम विचार निताम खाद मंत्य दयाल दास बगेल २गहनली करे 07 शवात्रे दिवांगल महिरा एवं बाल विकास मंती लक्षमी राजवारे, खिल मंती टंकराम वर्मा एवं विधानसभा नीता प्रतिपक्ष डॉक्टर चरंडास महांति सहीद समस्त विधायक गण उपस्थित रहे आज विधानसभा परिशर में सावन के सुब मा में विधानसभा का ये परिशर जो पचास एकड़ का एक सांदार भगीशा की रूप में विक्षित हो रहा है मानी मोख्यमंत्री विश्टु देव जी उपस्थित हैं नेता प्रतिपक्ष अरंदा जी और हमारे सारे मंत्री ग सबकी भागी जारी है और यह एक निश्ची दूरुप से ऐसा परिशर बनेगा जो आने वाले समय में बच्चों के लिए गार्डन भी रहेगा एक लैग भी डेवलप हो रहा है और हर प्रकार के पेड़ जिसके बारे में कहा जाता है महुआ से लेकर साल से लेकर हर प्रजा दोना एक वरिच्ष मा के नाम हम अपने अपने मा के नाम समर्पित कर रहे हैं इस वरिख्ष को और इसका रक्षा करना भी सबकी ज़वाबदारी है बन विभाग इसको संधारण करे है हमार देश के अस्वसी प्रधान-मंती जी का हवान है पुरे देशवासी मन्त से की सब अब अपन अपन मा के नाम से एक पेड़ लगाएं और वही अभियान के तहत आज हमन यहां 50 एकड़ के रगवा है यहां एक साथ पुरा मंत्री मंदल हमर विधान सभा के अध्यक्ष हमर नेता प्रतिपक्ष हमर सबों विधायक मन यहां पेड़ लगा थन और तरह-तरह के पे बेल, तुन्नीम, पीपल, रामफल, सिताफल, हनमानफल सब तरह के पेड़ी यहां लगा थन लगाए हैं आज और प्रधान मंत्री जी के आवालब पुरा करा थन